नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका मेरे आज के नई वीडियो में कैसे हैं आप लोग यूप ठीक ही होंगे भगवाना आप लोग को स्वस्त रखे मस्त रखे आज में दोस्तों बात करने वाले हैं SBI Bank के सभी credit card के बारे में कि आपके पास अगर SBI का कोई भी credit card है और आप अ आप के अंदर उसको limit increase करवाने को offer दे रहे हैं यहां पर आप लोग को कोई message नहीं आएगा लेकिन आपको आपकी app के अंदर उसको आप लोग चेक करेंगे तो वहाँ पर limit increase को offer जो है वो दे रखा होता है तो आज उस वीडियो में उसको आप लोग को वही बताने वाला हों रहे तो चलिए दोस्तों वीडियो को मैं शिरू करता हूँ आप लोगों को limiting offer है या नहीं यह कहां पर जाकर चेक करना है आप लोगों ने आप लोगों ने दोस्तों अपनी SBI की जो card वाली app है SBI card उसको open कर लेना अपने phone के अंदर उसके बाद दोस्तों जैसे आप लोग क फोन में app open हो जाएगी आप लोगों को left में दिखेंगे तीन 200 लाइन दिखेंगे आपने उसके उपर click करना है जैसे आप लोगों को यहाँ पर click करेंगे click करने कर आप लोगों को option दिखाई देगा EMI and more तो आप लोगों ने EMI and more वाले section पर click कर देना है उसके बाद दोस्तो करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर option दिखाई देगा balance transfer flexi पे अगर आप लोगों को यहाँ पर limit increase offer आया होगा तो यहाँ पर नीचे शो हो जाएगा कि आपको limit increase offer है तो अपनी limit को increase कर लीजे अगर दोस्तों आप लोगों को limit increase offer नहीं मिला होगा तो सिर्फ यहाँ पर ये दो ही option दोस्तों आप लोगों देखने मिलेंगे balance transfer second जो है flexi पे तो इस तरह से आप लोगों को यहाँ पर अपनी app के अंदर लिमिट increase को offer जो है मिल जाएगा बहुत सारे लोगों दोस्तों यहाँ पर limit increase को offer मिल चुका है अपनी limit को दोस्तों लोग increase जो है वो करवा चुके हैं तो जल्दी जाएए उस तो लिमिट को आप लोगों भी increase जो है कर लिजे तो इस वीडियो में इतना ही हम मिलेंगे आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद